इस वीडियो में हम सीमांत वेग पर बेस्ड कुछ न्यूमेरिकल्स करेंगे। तो शुरू करते हैं अपना पहला न्यूमेरिकल। ये कहता है कि 2.0 mm त्रिज्या वाली एक तांबे की गेंद 20 डिग्री सेल्सियस पर 6.5 सेंटीमीटर पर सेकंड सीमांत वेग से तेल के टैंक में गिर रही है। 20 डिग्री सेल्सियस पर तेल की श्यानता का आंकलन कीजिए। हमें यहाँ पर क्या निकालना है? तेल की श्यानता निकालनी है। ठीक है, तेल का घनत्व हमें दिया गया है 1.5 point five into ten raise to power three K G per metre cube तथा तांबे का घनत्व हमें दिया गया है 8.9 into ten raise to power three K G per metre cube. तो यहाँ पर ये न्यूमेरिकल सीधे सीधे फॉर्मूला से ही हो जाएगा। तो देखिए, हमें दिया गया है, क्या दिया गया है? तांबे की गेंद का सीमांत वेग, तो इसे हम वीटी कह सकते हैं। ये कितना दिया गया है? 6.5 सेंटीमीटर पर सेकेंड। अब आप देख सकते हैं कि जो घनत्व है तेल तथा तांबे का, उसमें हमें मीटर क्यूब दिख रहा है। तो हम क्या करेंगे, जो ये सेंटीमीटर है इसे मीटर में कन्वर्ट कर देंगे, तो हमें मिल जाएगा 6.5 इंटू, ये सेंटीमीटर है, मीटर में कन्वर्ट करने के लिए इसे 10 की पावर माइनस टू से मल्टीप्लाई करेंगे और ये हो जाएगा मीटर पर सेकेंड। क्या इतना समझ में आया? अब यहाँ पर देखिए, हमें जो रेडियस है किसका, तांबे की गेंद का, यानी कि आर कितना दिया गया है, 2 मिलीमीटर। अब हमें इसे भी क्या करना पड़ेगा, मीटर में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो हम इसे क्या करेंगे, 10 की पावर माइनस थ्री से गुणा कर देंगे तो ये मीटर बन जाएगा। अब बात करते हैं रो की। रो हम क्या लेते थे, तो रो यहाँ पर तांबे का घनत्व होगा। ठीक है, तो ये कितना दिया गया है, 8.9 point nine into ten की पावर थ्री के जी पर मीटर क्यूब। और जो सिग्मा होता है वो क्या होता है, द्रव का घनत्व। द्रव यहाँ पर तेल है और तेल का घनत्व हमें 1.5 point five into ten की पावर थ्री के जी पर मीटर क्यूब दिया गया है। और हमें यहाँ पर तेल का श्यानता गुणांक निकालना था, यानी कि हमें ईटा जो है वो फाइंड आउट करना है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, देखिए वी टी इसका क्या सूत्र था, तो ये होता है two by nine R square, यहाँ पर आएगा सिग्मा माइनस रो G upon eta. अब यहाँ पर यदि हमें ईटा निकालना हो तो ये क्या हो जाएगा, इसे हम ऐसे लिख सकते हैं ईटा इज इक्वल टू, यानी कि इसे इस तरफ ले गए, ठीक है, और वीटी को इस तरफ ले गए तो ये हो जाएगा two by nine R square rho minus sigma G upon यहाँ पर क्या आ जाएगा वीटी। तो यहाँ पर इस न्यूमेरिकल में हम इसे यूज करेंगे तो देखिए हमें मिल जाएगा eta is equal to two by nine R square sigma minus rho G upon यहाँ पर आ जाएगा वी टी। अब यहाँ पर हम जो भी हमें दिया गया है उसे पुट कर देंगे तो टू बाई नाइन आर की जगह क्या आएगा, ये देखिए आर की जगह आ जाएगा टू इंटू टेन की पावर माइनस थ्री स्क्वायर, ठीक है, रो की जगह क्या आएगा, ये आ जाएगा, तो ये है eight point nine into ten की पावर थ्री माइनस सिग्मा की जगह ये आ जाएगा तो ये हो जाएगा वन पॉइंट फाइव इंटू टेन की पावर थ्री। क्या इतना समझ में आया? और जी यानी कि जो गुरुत्वीय त्वरण है वो नाइन पॉइंट एट हो गया, ठीक है। और यहाँ पर ये वीटी क्या था, ये सीमांत वेग था, और ये क्या दिया गया हमें बताइए, यहाँ पर ये देखिए ये है सिक्स पॉइंट फाइव इंटू टेन की पावर माइनस टू, ठीक है। अब हम इसे क्या करेंगे, हम इसे सॉल्व कर लेंगे तो हमें इजीली क्या मिल जाएगा, आंसर मिल जाएगा। यानी कि हमें यहाँ पर फॉर्मूला पता होना चाहिए था, जिस भी बच्चे को फॉर्मूला पता होगा वो इसे इजीली सॉल्व कर लेगा। तो यहाँ पर आ जाएगा टू बाई नाइन इंटू, यहाँ पर ये इसका स्क्वायर है तो टू का स्क्वायर हो जाएगा फोर इंटू ये क्या हो जाएगा टेन की पावर माइनस सिक्स, ठीक है। और ध्यान से देखिए यहाँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि टेन की पावर थ्री हम क्या ले सकते हैं, कॉमन ले सकते हैं, तो ये हो जाएगा टेन की power three into eight point nine minus one point five, तो ये कितना आ जाएगा सेवन पॉइंट फोर, ठीक है, इंटू नाइन पॉइंट एट, और यहाँ पर आ जाएगा सिक्स पॉइंट फाइव इंटू टेन की पावर माइनस टू, तो ये हो जाएगा two by nine into two ninety point zero eight into, ये दोनों सॉल्व हो जाएंगे, कौन दोनों, ये देखिए टेन की पावर माइनस सिक्स और टेन की पावर थ्री, तो ये हो जाएगा टेन की पावर माइनस थ्री और नीचे आ जाएगा सिक्स पॉइंट फाइव इंटू टेन की पावर माइनस टू, यानी कि फोर, सेवन पॉइंट फोर और नाइन पॉइंट एट को जब मल्टीप्लाई किया तो हमें टू नाइन्टी पॉइंट जीरो एट मिल गया। कितना समझ में आया? जब आप इसे सॉल्व करेंगे तो आपको मिल जाएगा zero point nine nine one newton second metre square.
ठीक है, या फिर इसे कैसे लिख सकते हैं? इसे हम 9.91 इंटू टेन की power minus one newton second metre square भी लिख सकते हैं। तो ये हमें क्या मिल गया? ये हमें श्यानता गुणांक मिल गया। चलिए अब बात करते हैं दूसरे न्यूमेरिकल की। यहाँ पर कहा गया है समान त्रिज्या की दो बूंदें, ठीक है, तो हमारे पास दो बूंदें हैं जो समान त्रिज्या की हैं, यानी दोनों का रेडियस सेम है। 20 मीटर पर सेकंड की नियत वेग से वायु में नीचे गिर रही हैं, ठीक है, यहाँ पर उसका नियत वेग दिया गया है दोनों ही बूंदों का। ध्यान से देखिए, यदि दोनों बूंदें, क्या कह रहा है, यदि दोनों बूंदें संयुक्त होकर एक हो जाए, यानी कि दोनों बूंदें आपस में मिलकर एक हो जाएँ, तो उसका अंतिम वेग क्या होगा, ये हमें प्रश्न दिया गया है। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, हमें तो सिर्फ जो छोटी बूंदें हैं उनका क्या दिया गया है, सीमांत वेग या फिर आप नियत वेग कह सकते हैं। तो हम कैसे करेंगे इस प्रश्न को हल? तो देखिए, हम सबसे पहले ये मान लेते हैं कि जो छोटी बूंद है उसकी त्रिज्या कुछ मान लेते हैं और बड़ी बूंद की त्रिज्या कुछ मान लेते हैं। तो हम छोटी बूंद की त्रिज्या आर तथा बड़ी बूंद की त्रिज्या ये मान लेते हैं। तो अब क्योंकि यहाँ पर जो ये बड़ी बूंद है ये दो छोटी बूंद को मिलकर बना है, यानी कि जो बड़ी बूंद का आयतन होगा वो छोटी बूंदों के दुगना होगा। तो यहाँ पर हम ये लिख देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर बड़ी बूंद का आयतन क्या होगा, देखिए त्रिज्या यदि कैपिटल आर है तो इसका आयतन four by three pi r cube हो जाएगा। और यहाँ पर क्या आ जाएगा, देखिए पहले जो छोटी बूंद है उसका आयतन लिखते हैं, तो उसका आयतन है फोर बाई थ्री पाई और यहाँ पर स्मॉल are उसकी त्रिज्या है तो आर क्यूब. पर क्योंकि यहाँ पर हमें दो छोटी बूंदों का आयतन लेना है तो यहाँ पर हम दो से गुणा कर देंगे। क्या इतना समझ में आया? तो चलिए इसे सॉल्व कर लेते हैं। फोर बाई थ्री पाई से फोर बाई थ्री पाई क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, हमें मिल जाएगा r cube is equal to two r cube. और यहाँ से हमें क्या मिल जाएगा, यहाँ से आर हमें टू की power one by three r ये मिल जाएगा। चलिए ठीक है, अब ध्यान से देखिए, हम छोटी बूंद की जो ये नियत वेग है इसे v1 कह देते हैं और जो बड़ी बूंद का नियत वेग यानी कि अंतिम वेग होगा उसे v2 कह देते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर हमने छोटी बूंद का अंतिम वेग v1 तथा बड़ी बूंद का अंतिम वेग v2 ले लिया है। अब देखिए, यदि मैं यहाँ पर छोटी बूंद का अंतिम वेग का सूत्र लिखूं तो क्या आएगा, टू बाई नाइन, छोटी बूंद की त्रिज्या स्मॉल आर थी तो आर स्क्वायर यहाँ पर rho minus sigma g upon eta आ जाएगा। वहीं यदि मुझे बड़ी बूंद का अंतिम वेग लिखना हो तो बड़ी बूंद का क्या सूत्र आएगा, टू बाई नाइन। अब बड़ी बूंद की त्रिज्या कैपिटल आर है तो यहाँ पर आर स्क्वायर आ जाएगा और rho minus sigma g upon eta आ जाएगा। अब हम इस समीकरण को इस वाली समीकरण से भाग दे देंगे तो हमें मिल जाएगा v2 two upon v one और यहाँ पर v2 का सूत्र लिख देंगे जो कि है two by nine R square rho minus sigma g upon eta और इसके अपॉन में क्या आएगा? V1 का सूत्र v1 का सूत्र है two by nine R square rho minus sigma g upon eta. तो यहाँ से आप देख सकते हैं टू बाई नाइन से two by nine cancel, g से g cancel, rho minus sigma से रो माइनस सिग्मा, ईटा से ईटा। तो हमें क्या मिल गया? हमें मिल गया है सिर्फ आर स्क्वायर अपॉन क्या आया यहाँ पर? आर स्क्वायर आ गया। इसे हम कैसे लिख सकते हैं? देखिए इसे इस प्रकार से लिखा जा सकता है ना, आर अपॉन स्मॉल आर का होल स्क्वायर। अब ध्यान से देखिए यहाँ पर, ये देखिए हमें जो कैपिटल आर था वो ये हमने पहले निकाल लिया था, तो हम यहाँ पर कैपिटल आर की जगह अब ये रख सकते हैं, ठीक है। तो हमें मिल जाएगा v2 upon v1 is equal to R की जगह आ जाएगा two one by three R upon R का होल स्क्वायर। यहां से आर से आर कैंसिल और हमें क्या मिल जाएगा? हमें मिल जाएगा फोर की पावर वन बाई थ्री। तो क्या हमें आंसर मिल गया है? नहीं, हमें निकालना था v2। अभी हमारा जो सॉल्यूशन है वो थोड़ा सा इजी हो गया है। तो यहां से अब हम क्या निकालेंगे? V2 निकालेंगे। तो v2 क्या आ जाएगा? यहां से देखिए फोर की power one by three into V one, ठीक है। और v1 कितना था? v1 था ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड। तो यहां पर मिल जाएगा four one by three into twenty metre per second. तो ये हमें क्या मिल गया? ये हमें v2 की वैल्यू मिल गई। तो ये वाला क्वेश्चन काफी इंटरेस्टिंग था। आई आई होप आप लोगों को ये अच्छे से समझ में आ गया होगा।